हेलो एवरीवन, हमारा सामाजिक और धार्मिक सुधार आंदोलन कंप्लीट हो गया है तो उसके बाद आगे से देखते हैं उसके नेक्स्ट चैप्टर है, कांग्रेस से पूर्व स्थापित राजनीतिक संस्थाएँ। आधुनिक भारत में समाज सुधारों एवं राजनीतिक आंदोलन के पथ प्रदर्शक राजा राम मोहन राय थे। इनके सहयोगियों ने सर्वप्रथम 1836 में बंग भाषा प्रकाशिका सभा नामक राजनीतिक संस्था की स्थापना की। राजनैतिक सुधारों को लेकर करने वाले पहले भारतीय राजा राममोहन राय थे, मतलब इनका विरोध किया था। जमींदारी एसोसिएशन या लैंड होल्डर सोसाइटी की स्थापना अठारह तो अठारह सौ अड़तीस में कहाँ पे? कलकत्ता में हुई थी। यह पहली राजनीतिक संस्था थी जिसने संगठित संगठित राजनीतिक प्रयासों का शुभारंभ किया और शिकायत तथा शिकायतों को दूर करने के लिए संवैधानिक उपचारों का प्रयोग किया। इसका उद्देश्य जमींदारों के स्वार्थों की रक्षा करना था। ठीक है, जमींदारों के स्वार्थों की रक्षा। इसके संस्थापक देवेंद्र द्वारकानाथ टैगोर एवं उनके सहयोगी जमींदार थे, क्योंकि ये खुद जमींदार थे तो अपने लिए ही इन्होंने ऐसी चीज़ें बना ली। पूरा पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना 1870 में एम जी रानाडे तथा जी वी जोशी के द्वारा की गई थी। रानाडे ने सभा को विलक्षण नेतृत्व प्रदान किया। 1875 में इस संस्था ने ब्रिटिश संसद में भारतीयों के प्रत्यक्ष प्रतिनिधित्व की मांग की। 1875 में क्या किया इस संस्था ने, यानी पूजा पूना सार्वजनिक सभा ने ब्रिटिश संसद में भारतीयों के लिए जो प्रतिनिधित्व थे उसकी मांग करते हुए हाउस ऑफ कॉमन्स के समक्ष याचिका प्रस्तुत की। 26 जुलाई 1876 को सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने आनंद मोहन मोहन बोस के साथ के सहयोग से इंडियन एसोसिएशन या भारत संघ की स्थापना की। दो लोग का नाम आता है, इंडियन एसोसिएशन या भारत संघ, किसने? सुरेंद्र नाथ बनर्जी और आनंद बोस ने। कब? 1876 को। यह तत्कालीन राजनीतिक संस्थाओं में सबसे प्रमुख एवं महत्वपूर्ण थी, जिसे कांग्रेस से पूर्व अखिल भारतीय स्तर की संस्था का सम्मान प्राप्त हुआ था। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। कोई तो संस्था रही होगी जो कांग्रेस से बेहतर होगी उसके पूर्व, ठीक है। कांग्रेस से पहले एक इम्पोर्टेंट संस्था इंडियन एसोसिएशन या भारत संघ। सुरेंद्रनाथ बनर्जी 1869 में भारतीय सिविल सेवा के लिए उत्तीर्ण घोषित हुए।
उम्र विवाद के कारण अयोग्य ठहराया गया, किंतु न्यायालय, न्यायालयीन निर्णय द्वारा योग्य ठहराए जाने पर सिविल सेवा में नियुक्त हुए। बाद में बर्खास्त किए गए। इन्होंने जन चेतना के प्रसार के लिए बंगाली नामक पत्रिका का भी संपादन किया। किसने? सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने। इन्हें दो बार कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया। ब्रिटिश एसोसिएशन, इंडियन एसोसिएशन की स्थापना अठारह सौ इक्यावन में कलकत्ता में हुई थी। ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की स्थापना अठारह सौ इक्यावन में कलकत्ता में हुई थी। इसके संस्थापक सदस्य कौन थे? राजेंद्र लाल मित्र, राधाकांत देव, हरिश्चंद्र मुखर्जी, देवेंद्रनाथ टैगोर। देवेंद्रनाथ टैगोर, टैगोर इसके महासचिव थे। सैयद अमीर अली ने 1877 में कलकत्ता में सेंट्रल मोहम्मडन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना की। सैयद अमीर अली ने 1877 में कलकत्ता में सेंट्रल मोहम्मडन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना की। नारायण बोस, राजनारायण बोस के विचारों से प्रेरित होकर नवगोपाल मित्र ने अठारह सौ 1867 में हिंदू मेला हिंदू मेला नामक संस्थान की स्थापना की। किसने? नवगोपाल मित्र ने मित्र ने हिंदू मेला, ठीक है। इस संस्था का उद्देश्य जनमानस में स्वायत्त का भाव उत्पन्न करना एवं विदेशी उत्पादों को बढ़ावा देना था। अठारह में बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी की स्थापना जॉर्ज थॉमसन की अध्यक्षता में हुई थी। Bengal British India Society, George Thomson. Bombay Presidency Association की स्थापना अठारह सौ पचासी में फिरोज शाह मेहता, के टी तैलंग, बदरुद्दीन तैयबजी द्वारा की गई थी। Bombay Presidency Association, Bombay Presidency Association कब? अठारह सौ पचासी में फिरोज शाह मेहता, के टी तैलंग, बदरुद्दीन तैयबजी। इन तीनों को बम्बई की त्रिमूर्ति के रूप में जाना जाता है। क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं। भारत में किस राजनीतिक संगठन की स्थापना 1838 में हुई थी? तो ये जमींदारी एसोसिएशन है, कलकत्ता में हुई थी। आगे देखते हैं सेकंड क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस एक ने 1875 में हाउस ऑफ कॉमन्स में एक याचिका प्रस्तुत करते हुए ब्रिटिश संसद में भारत के प्रतिनिधित्व की मांग की थी? पूना सार्वजनिक सभा 1870, M G Ranade, G V Joshi. Question three, Bharat Sangh का संस्थापक कौन था? भारत संघ यानी इंडियन एसोसिएशन का संस्थापक सुरेंद्रनाथ बनर्जी। कब? 1876 में आनंद मोहन बोस के सहयोग से कलकत्ता में।
अच्छा, इसका उद्देश्य क्या था? इस संस्था ने सिविल सेवा परीक्षा प्रणाली में सुधार की मांग की तथा इल्बर्ट बिल विवाद जैसे मामलों को लेकर आंदोलन चलाया। इंडियन एसोसिएशन में जमींदारों के स्थान पर मध्यम वर्ग को प्रधानता दी गई। आगे है question number four, Indian association का संस्थापक S N Banerjee, Surendranath Banerjee. Question five, राष्ट्रीय कांग्रेस से पूर्व सबसे प्रमुख संस्था थी Indian association of Calcutta. Question six, Surendranath Banerjee को किस वर्ष भारतीय सिविल सर्विस से हटाया गया था? तो 1874 को। सुरेंद्रनाथ बनर्जी ऐसे दूसरे भारतीय थे जिन्होंने आईसीएस परीक्षा उत्तीर्ण की थी। इनकी प्रथम नियुक्ति सिलहट बांग्लादेश में असिस्टेंट मजिस्ट्रेट के पद पर हुई थी। यहीं पर मामूली भूल की वजह से 1874 में इन्हें पद से हटा दिया गया। क्वेश्चन सेवन, निम्नलिखित भारतीय नेताओं में कौन एक ब्रिटिश द्वारा इंडियन सिविल सर्विस से बर्खास्त किया गया था? सुरेंद्रनाथ बनर्जी। सुरेंद्रनाथ बनर्जी द्वारा स्थापित उस संस्था का नाम बताइए जिसका 1886 में इंडियन नेशनल कांग्रेस में विलय हो गया। तो ये था इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस। नाम मिलता जुलता है, याद हो जाएगा, ठीक है। इंडियन नेशनल कांग्रेस में विलय हुआ था किसका? इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस का। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन अठारह में बम्बई में हुआ। इसका सभापतित्व डब्ल्यू सी बनर्जी नामक एक बंगाली बैरिस्टर ने किया। अठारह सौ छिहत्तर को छिहत्तर को सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने आनंद मोहन बोस के सहयोग से इंडियन एसोसिएशन तथा भारत या फिर भारत संघ की स्थापना कलकत्ता में की। दिसंबर अठारह सौ तिरासी में इंडियन एसोसिएशन ने भारतीय राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय सुरेंद्रनाथ बनर्जी की अध्यक्षता में इंडियन एसोसिएशन का दूसरा अधिवेशन भारतीय अधिवेशन भारतीय राष्ट्रीय सम्मेलन कलकत्ता में हुआ। ऐसा मालूम पड़ता है कि दोनों आंदोलन समकालिक एवं स्वतंत्र थे तथा दोनों में से किसी के भी संगठनकर्ताओं को दूसरे के बारे में उसके अधिवेशनों के पहले कोई जानकारी न थी। अधिवेशनों के ठीक पहले आकर यह जानकारी हुई। दोनों संगठन एक ही ढंग पर सोचते, सोचे गए तथा दोनों ने एक ही प्रकार का कार्यक्रम अपनाया। अतः स्पष्टता या, यह स्पष्टता अवांछनीय था कि दो ऐसे संघ हों जो भारत के दो विभिन्न भागों में स्वतंत्र रूप से काम करें। अतः अठारह सौ छियासी में छियासी के बाद इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस का आयोजन नहीं किया गया। इंडियन एसोसिएशन का भी कांग्रेस में विलय नहीं हुआ।
इंडियन एसोसिएशन का कांग्रेस में कभी विलय नहीं हुआ। चूँकि अठारह सौ छियासी के बाद इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस का आयोजन नहीं हुआ, इसलिए डी विकल्प माना जा रहा है सही। अगला है, राजनीतिक सुधारों को लेकर विरोध करने वाले पहले भारतीय कौन थे? ये थे राजा राममोहन राय। राजनीतिक सुधारों को लेकर विरोध करने वाले पहले भारतीय राजा राममोहन राय थे। उन्होंने मानव अधिकारों, लोकतांत्रिक मूल्यों के विकास पर कई लेख लिखे। विपिन चंद्र पाल ने लिखा है कि भारत में राजनीतिक स्वतंत्रता का संदेश सबसे पहले राजा राम मोहन राय ने दिया था। कुछ इतिहासकार सुरेंद्रनाथ बनर्जी को राजनीतिक सुधारों के लिए आंदोलन करने वाले प्रथम भारतीय मानते हैं। कुछ कुछ इनको भी मानते हैं, मतलब सुरेंद्रनाथ बनर्जी को। वैसे ज़्यादातर राजा राम मोहन राय के जी के बारे में ऐसा बोला जाता है। क्वेश्चन नंबर टेन, ये जो संगठन है इनको उनके जब भी उनका गठन हुआ है उस हिसाब से लगाना है, तारीख उसकी लगानी है। ऑप्शन देख लीजिए, पहला, चौथा, तीसरा, दूसरा। कब कब हुआ है देखिए, बॉम्बे एसोसिएशन अठारह सौ बावन, बॉम्बे एसोसिएशन अठारह सौ बावन, दादा भाई नौरोजी। इंडियन लीग अठारह सौ पचहत्तर, शिशिर कुमार घोष। इंडियन एसोसिएशन अठारह छिहत्तर, एसोसिएशन में दो लोग का नाम है, ठीक है, बाकी सब में एक एक दो लोग या कई लोगों का नाम है, लेकिन इंडियन एसोसिएशन में दो लोग का नाम आता है, एक है सुरेंद्रनाथ बनर्जी और दूसरा है आनंद मोहन बोस। बॉम्बे एसोसिएशन अठारह सौ बावन, दादा भाई नौरोजी। इंडियन लीग शिशिर कुमार घोष अठारह पचहत्तर। इंडियन एसोसिएशन अठारह छिहत्तर, जस्ट पचहत्तर के बाद एक, ठीक है, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, आनंद मोहन बोस। और फिर उसके बाद मद्रास महाजन सभा, मद्रास महाजन सभा, तो मद्रास आप देख रहे हैं दक्षिण भारत नाम है, ठीक है, तो आप वैसा ही कोई नाम चूज़ करिए। Radha Swami Mudaliar, B Raghavachari, G Subramaniam, P Anand Charlu, अठारह सौ चौरासी, ठीक है। आगे है मद्रास महाजन सभा, अभी हमने देखा अठारह सौ चौरासी, बीपीएससी का क्वेश्चन है, गलत है। आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन हो गया, ट्वेल्व देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन अठारह पचहत्तर में, अठारह पचासी में स्थापित बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन के संस्थापकों में से एक था? ये था फिरोज शाह मेहता। बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन, तीन लोग का नाम है, फिरोज शाह मेहता, बदरुद्दीन तैयबजी और के टी तैलंग। इसका उद्देश्य क्या था इस संस्था का? कि राजनीतिक विचारों का प्रचार प्रसार करना था। बम्बई एसोसिए प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना एक से ज़्यादा लोग ने की थी, तीन तीन नाम है, ए, बी और डी, ठीक है।
रिपीटेड क्वेश्चन है। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? नहीं है, अपना उत्तर दीजिए। यूपी लोअर में पूछा है सबऑर्डिनेट में कि एक तो ये है और एक ये है। तो ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी कहाँ पे? लंदन, ठीक। और नेशनल इंडियन एसोसिएशन लंदन, दो का नाम आ गया। आगे देख लेते हैं बाकी कहाँ की है। ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी 1839 में लंदन में विलियम एडम, ठीक है। दूसरा है East India Association London Dadabhai Naoroji, कब? अठारह में। उसके बाद है Indian National Indian Association London Mary Carpenter और मैनिंग। आप अपने वाले याद कर लेंगे तो भी हो जाएगा काम, कि जैसे ईस्ट इंडिया एसोसिएशन अठारह में लंदन दादा भाई नौरोजी एक याद कर लें, और दूसरा इंडियन एसोसिएशन अठारह सौ छिहत्तर, दस साल बाद। कलकत्ता में सुरेंद्रनाथ बनर्जी, आनंद मोहन बोस। निम्नलिखित में से कौन कांग्रेस के पूर्व चरण में स्थापित राजनीतिक संस्थाओं में से एक नहीं थी? इसका आंसर है answer B, the Indian Association. Congress के पूर्व चरण में स्थापित राजनीतिक संस्थाओं में से नहीं थी। ठीक है, देख लेते हैं एक्सप्लेनेशन। सितंबर 1870 में ब्रिस्टल इंडियन एसोसिएशन की स्थापना हुई थी। अक्टूबर 1870 में इसका नाम द इंडियन एसोसिएशन कर दिया गया। मैरी कारपेंटर केशवचंद्र सेन द्वारा लंदन में स्थापित यह संस्था स्त्री शिक्षा के लिए काम करती थी, द इंडियन एसोसिएशन 1870 में जब इसका नाम परिवर्तित किया गया। तो इसमें तीन लोग का नाम आता है, मैरी कारपेंटर, दो लोग का, sorry, Mary Carpenter, Keshavchandra Sen, London में स्थापित स्त्री की शिक्षा के लिए काम। अतः यह राजनीतिक संस्था नहीं थी। 1871 में पुनः इसका नाम बदलकर नेशनल इंडियन एसोसिएशन कर गया, कर दिया गया, National Indian Association. Question number sixteen, कथन कारण। भारतीय कथन है, भा, भारतीय प्रश्नों पर विवेचना के लिए दादा भाई नौरोजी ने अठारह में लंदन में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन का गठन किया। ये अभी हमने पढ़ा, जो सही है। कारण है कि वह ब्रिटिश जनमानस को प्रभावित करना चाहते थे। आंसर है सी।
दोनों सही हैं और जो आर है वो ए का व्याख्या करता है। दादा भाई नौरोजी को grand old man of India कहा जाता था, कहा जाता है। दादा भाई नौरोजी ने अठारह में लंदन में इंडिया, ईस्ट इंडिया एसोसिएशन का गठन किया है। इस संस्था के गठन के पीछे का उद्देश्य भारतीय विषयों पर चर्चा करना तथा भारत को लेकर ब्रिटिश जनता को जागरूक करना था। दादा भाई नौरोजी ने poverty and un British rule in India नामक पुस्तक लिखी। क्वेश्चन सेवेंटीन, निम्नलिखित संस्थाओं पर विचार कीजिए और इनको कालक्रम के अनुसार लगाइए। देख लीजिए, बंग भाषा प्रकाशिका 1836, एक साल छोड़ के, फिर 1838 में लैंड होल्डर सोसाइटी, फिर उसके बाद तिरालीस में बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी और 1875 में इंडियन लीग। फिर से देख लेते हैं, बंग भाषा प्रकाशिका 1836, लैंड होल्डर सोसाइटी 1838, Bengal British East India British India society 1843। आप इसको 1947 के अराउंड याद रखेंगे तो, सॉरी 1947 नहीं, 1847, 1857, थोड़ा सा ऐसे ही कुछ मिक्सअप करके याद रखेंगे तो याद हो जाएगा। इंडियन लीग 1875, दो याद कर सकते हैं। लैंड होल्डर सोसाइटी इंपॉर्टेंट है, 1838 याद कर लीजिए और इंडियन लीग याद कर लीजिए 1875। आगे लैंड, ये इनका मिलान करना है, संस्थापक देख लीजिए। तो एक का है चौथा, लैंड होल्डर सोसाइटी किससे है? द्वारकानाथ टैगोर से है। एक सेकेंड, लैंड होल्डर सोसाइटी किससे है? द्वारकानाथ टैगोर से। फिर बी का तीसरा है ind, in, British India society William Adam से है। सी का दूसरा है Anand Mohan Bose, Indian society. Indian association किससे जुड़ा है? एस एन बनर्जी से। Indian association S N Banerjee. Indian society Anand Mohan Bose. British India society William Adams. Land holder society Dwarkanath Tagore. ये एक और सूची है, इसका मिलान करना है।
इसके सामने एकदम सही सही दिया हुआ है, ठीक है। इंडियन लीग जो है वो शिशिर कुमार घोष का है। इंडियन लीग एक लिस्ट आपको बनानी पड़ेगी क्योंकि ये तुरंत याद नहीं होगा। आप इसको बार बार रिवाइज़ करेंगे, एक लिस्ट बना लें, सब कुछ याद करने की ज़रूरत नहीं है। मान लीजिए पंद्रह सोसाइटी ऐसी बनी हुई हैं तो आप उसमें से पाँच छः सात ऐसा कुछ याद कर लीजिए, शॉर्ट नोट बना के रख लीजिए, अपने रूम में कहीं चिपका लीजिए, किसी जगह पे जहाँ पढ़ते हो वहाँ पे बस एक बार देख लीजिए, वो धीरे धीरे याद हो जाएगा। इंडिया इंडिया लीग जो है Shishir Kumar Ghosh, Indian association Anand Mohan Bose, Bharatiya Rashtriya Udar Sangh Syed Ahmad Khan, United India Patriotic Association Surendranath Banerjee. फिर से देख लेते हैं, India League Shishir Kumar Ghosh, Indian Association Anand Mohan Bose, Bharatiya Rashtriya Udar Sangh, Udar Sangh किससे जुड़ा? सैयद अहमद खान से। United India Patriotic Association Surendranath Banerjee. आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ये भी सूची मिलान करना है। तो ए का जो है वो है दूसरा इंडियन एसोसिएशन सुरेंद्रनाथ बनर्जी। पूना सार्वजनिक सभा यह है गोविंद रानाडे जी से। बम्बई प्रेसिडेंसी जो है फिरोज शाह मेहता। मद्रास महाजन सभा आनंद चार्लू। एक बार फिर से देख लेते हैं, इंडियन एसोसिएशन सुरेंद्रनाथ बनर्जी, पूना सार्वजनिक सभा महादेव गोविंद रानाडे, बम्बई प्रेसिडेंसी फिरोज शाह मेहता और मद्रास महाजन सभा आनंद चार्लू। ठीक, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी हो गया कंप्लीट। ट्वेंटी वन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सैयद अहमद खान के साथ United India Indian Patriotic Society संस्थापन जो एसोसिएशन था उसका संस्थापक था? तो राजा शिव प्रसाद। ऐसे ऐसे जब संस्थाओं का नाम पूछता है ना तो वो बहुत कोई हिडन नाम पूछता है, मतलब अगर सदस्य तो कई हो सकते हैं किसी भी संस्था के, ठीक है, लेकिन वो कोई ज़्यादातर अब देखिए R O A R O का क्वेश्चन है, बिल्कुल हिडन नेम है। एक राजनीतिक संगठन के रूप में यूनाइटेड इंडियन पैट्रियाटिक एसोसिएशन की स्थापना 1888 में सर सैयद अहमद खान तथा बनारस के राजा शिव प्रसाद सिंह ने की थी। ध्यातव्य है कि उक्त संगठन की स्थापना भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विरोध एवं मुस्लिम समुदाय तथा ब्रिटिशों के मध्य घनिष्ठ संबंधों को विकसित करने के उद्देश्य से की गई थी। ये देखिए, ये यूपी पीसीएस प्री का है, 2015 का क्वेश्चन गलत बताया है, ठीक है। इसमें सी और डी दोनों ही सुमेलित नहीं है।
तो क्या कौन सा है सुमेलित, वो देख लेते हैं। पहला तो Asiatic Society of Bengal, Asiatic Society of Bengal अठारह सौ, सत्रह सौ चौरासी, Asia, Asiatic Society of Bengal सत्रह सौ चौरासी, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बॉम्बे अठारह सौ चार। ठीक है, आगे है Royal Asiatic Society of Britain, Great Britain की स्थापना 1823 में, Land Holder Society of Bengal 1838 में। आगे हैं बंगाल में एशिया, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना, सॉरी कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना सत्रह सौ चौरासी को किसने की? तो ये थे विलियम जोन्स ने। Question number twenty four, Asiatic Society of Bengal, William Jones. Repeated question. Twenty five, Indian British Indian Association के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे राधाकांत देव। कौन थे? राधाकांत देव। और इसके और सदस्य जो थे वो कौन थे? ये तो अध्यक्ष थे, और सदस्य देवेंद्र नाथ टैगोर। हम किसकी बात कर रहे हैं? ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन अठारह सौ इक्यावन, कहाँ? कलकत्ता में। इसके जो प्रथम अध्यक्ष थे वो राधाकांत देव थे और अन्य सदस्य थे देवेंद्र नाथ टैगोर, हरिश्चंद्र मुखर्जी, राजेंद्र लाल मित्र। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, मिलान करना एक सूची है। तो ए का तीसरा है, एक मिनट, हम्म, ए का तीसरा ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन, ये अभी हमने जस्ट पहले वाला क्वेश्चन देखा, राधाकांत देव थे। फिर उसके बाद Bombay Presidency Association, K T Telang, Central Mohammedan National Association, Syed Mir Amir Ali, Syed Amir Ali, Central Mohammedan National Association, Syed Amir Ali, Servant of India Society, Gopal Krishna Gokhale. ठीक है।